हेलो आइस्पिरिंस विल्कम यू आल बाक इंटो माय चानल एस एक्जाम एंड आज जो हम पेपर कर रहे हैं वो कर रहे हैं आर आर भी एंटी पीसी के 23rd जैनुवरी 2021 का आज इसमें शिप्ट नहीं थे तो पर्स शिप्ट लगा लीजिया तो पहला क्वेशन है हमारे पास 50 is equal to 40 हमें दे रखा है तो यह गया कितना 2 times x की value कितनी आज जाएगी 80 यानि 80% of 50 is 40 option number 1 हमारे यह correct हो जाएगा next है question number 2 and यह कह रहा है कि if Sachin secures 70% marks in mathematics and 60% in science what percentage of marks did Sachin get in both subjects together assuming both subjects have equal maximum marks ठीक है तो अगर हम माले कि दोनों का ही 100 maximum marks रहा है तो maths में उसके कितने आजाएगे 70% यानि 70 marks और science में आजाएगे उसके 60 marks अब इन दोनों को आप add कर लीजिए आपके पास कितना आजाएगा यह आजाएगा आपके पास 120 और आपको कितना बोला है दोनों के equal marks है यानि कि यह हो जाएगा 200 60% in science 670% ठीक है अच्छा ने यह 130 होगा राइट इन 200 तो यह और यह cancel होगे यह होगे आपके पास 65 यानि कि आपके 65% marks है which is option number 2 correct next है आपके पास question number 3 एंड यह कह रहा है कि अगर war जो है वो star से relate करता है तो यह किस से होगा तो देखिए अगर आप देखिए यह war को ही raw को ही उल्टा करके लिखा है तो हम star को उल्टा करेंगे तो क्या होजाएगा rats which is option number 3 correct next is question number 5 मैंने बीच में से हटा दिये हैं जीके के questions आगे वो हैं लगे हुए तो I thought कि उनको भी लगे ही रहने देते हैं ठीक है बीच में मैंने यह आपर हटा दिये हैं तो x and y can complete a piece of work in 16 days तो अगर हम देखें एक मिइट एक्स प्लस y जो है वो 16 days में कर लेते हैं y pls z जो है वो हमारे पास 24 days में कर लेते हैं और x pls y pls z जो है हमारे पास 12 दिन में यह काम कर लेते हैं टो अगर हम देखें इनकी L से मितना हो जागा यह हो जागा 48 इसकी value आगए हमारे पास कितनी 3 इसकी value आगए 2 इसकी value आगए 4 हमें क्या पूछा है इन how much time will x and z finish the work ठीक है तो अगर हम यहाँ पे इसको और इसको minus कर दें तो हमारे पास क्या आएगा नहीं यह नहीं कर सकते हम हम पहले x की efficiency निकाल लेते हैं तो हम क्या करेंगे हम इस equation में पहले यह वरा डाल लेते हैं तो यहाँ पे क्या आजाएगा x is equal to 4 minus 2 यानि कि x की value 2 आ गई वहीं पर अब इसमें हम first वाल equation की value substitute कर लेते हैं तो z की value कितनी आ जाएगी z की value आ जाएगी 1 यानि x plus 1 की efficiency कितनी हो गई 3 total काम कितना है 48 48 divided by 3 करेंगे तो यह कितना हो जाएगा 16 यानि कि option number 3 हमारा correct हो गया next हम आपस question number 7 यह कह रहा है कि among the given word there are 3 alike in some manners and one different select the odd one out तो देखिए cow के बच्चे को हम calf कहते हैं lion के बच्चे को हम cub कहते हैं insect के बच्चे को lava कहते हैं लेकिन dog जो है वो bark करता है dog के बच्चे को हम puppy कहते हैं तो यह हमारा odd one out हो जाएगा option number 3 correct next question number 8 and यह कह रहा है the number of girls in a class is seven times the number of boys which of the following cannot represent the total number of children in the class ठीक है तो देखिए अब अगर हमें बोला है seven girls है time girls और यह होगे हमारे पास boys तो इन दोनों का total कितना होगा eight जी अब हमें पुछा कि कौन सा possible नहीं हो सकता है यानि कि जो total बच्चे होंगे वो eight के multiple में होने चाहिए तो यह eight से multiply होता है यह भी eight से multiply होता है यह भी eight से multiply होता है बट यह eight से multiply नहीं होता तो यह possible नहीं है और option number three जो है वो आपको correct हो sorry two जो है वो आपको correct हो गया next है हमारे पास question number 12 ये बोल रहा है कि the three numbers are alike identify the number which belongs to that group ठीक है तो अगर हम देखें क्या बन रहा है देखें 9-4 करने से 5 बन रहा है 6-1 करने से 5 बन रहा है 8-3 करने से 5 बन रहा है 7-2 करने से 5 बन रहा है तो ये हमारा correct option हो जाएगा which is option number 1 correct next हमारा पस question number 16 ये कह रहा है कि if w is coded like this cat is coded like this how is dog coded तो अगर हम देखें w को कैसे लिख सकते हैं 23 यानि ये 2 से multiply वो के 46 बना है वहीं अगर हम cat देखें ये होता है 3-1 और ये हो गया 20 which is equal to 24 24 को 2 से multiply करेंगे तब हमारे पास 48 आएगा यानि कि dog में 4 plus 15 plus 7 करने से हमारे पास कितना हो जाएगा 26 into 2 कीजिए तो ये हो जाएगा हमारे पास 52 यानि कि option number 4 हमारा correct हो गया next question number 17 ये कह रहा है कि Sophia and Rohan plays badminton and football तो यहाँ पर Rohan है और Sophia है ये badminton और football खेलते हैं ये भी badminton and football खेलते हैं Dinesh and Rahul plays cricket and volleyball ये भी cricket and volleyball रोहन और नवीन plays hockey यानि यहाँ पर एक hockey भी आ जाएगा plays hockey and cricket यानि cricket भी आ जाएगा ठीक है and एक और कौन है नवीन नवीन का लिखा है hockey and cricket who does not play cricket तो यहाँ cricket है यहाँ भी है यहाँ भी है यहाँ पी है तो यह S नाम का कौन था Sophia तो option number 4 हमारा correct हो जाएगा next है मारे पास question number 18 and यह बोल रहा है कि select the mirror image of the figure X तो अगर यहाँ पे यह arrow है तो यह इस तरफ नहीं हो सकता यह हट जाएगा हमारे पास यह इस तरफ point कर रहा है तो यह यहाँ पे भी नहीं हो सकता यह बोल भी नहीं हो सकता यह भी हट गया और option number 3 हमारा correct हो गया which is D next है हमारे पास question number 21 and यह कह रहा है कि 4 numbers of the given is odd one out basically हमें यहाँ पे पता करना है तो अगर हम देखें 4 plus 1 plus 7 plus 4 करते हैं तो क्या आएगा हमारे पास यह आजाएगा हमारे पास 16 5 plus 4 plus 5 plus 9 करते हैं तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 23 2 plus 1 plus 2 plus 6 करते हैं तो यह हो जाएगा 11 वहीं 9 plus 6 plus 3 plus 7 करने से हमारे पास आजाएगा 25 यह तीनों odd हैं सिरफ यही even है तो यह हमारा odd one out हो जाएगा option number one correct next है हमारा पस question number 23 and यह बोल रहे हैं कि cos theta plus sec theta is equal to 2 then इसकी value हमें पता कर नहीं है ओके तो अगर हम देखें cos theta इसको मैं लिख रही हूँ plus one by cos theta is equal to 2 दिया है तो यह हो जाएगा कितना cos square theta plus one is equal to 2 cos theta right तो अगर हम इसको भी धर ले आते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा cos square theta minus 2 cos theta minus 2 cos theta plus one अब यह कौन सा formula बन गया है यह बन गया है हमारे पास cos theta minus one का whole square right इसकी value आपके पास zero यानि कि यहाँ पर आपके पास cos theta की value कितनी आ गई है यह आगए है आपके पास zero तो यहाँ पे zero put कर दीचिए यहाँ पे भी zero put कर दीचिए तो यह तो हट गया और इसकी value आ गई one which is option number two correct next question की तरफ आगे पढ़ते है question number 24 है हमारे पास कि 2 sin 3x minus 3 is equal to 240 then what is the value of x in degrees तो हम यह देखिए कैसे लिख सकते हैं यह हम लिख सकते हैं 2 sin 3x minus 3 is equal to tan 240 यह तो हमें दिया ही हुआ है अब tan 240 हम कैसे लिख सकते हैं यह हम लिख सकते हैं tan 180 plus 60 is equal to 2 sin 3x minus 3 अब इसकोई value क्या हो जाएगी यह हो जाएगी tan 60 is equal to 2 sin 3x minus 3 tan 60 की value कितनी होते हैं root 3 और यहां से 2 नीचे चला जाएगा तो यह 2 हो गया और इसकी value हो गई sin 3x minus 3 अब यह कब sign कब root 3 by 2 होता है तो यह 60 पे होता है तो यानि की 3x minus 3 की value कितनी हो गई 60 यह हो जाएगा हमारे पास यह हो जाएगा 3x is equal to 63 और x की value हो गई 21 यानि की option number 2 जो है हमारा वो correct हो गया next है हमारे पास question number 28 and यह बोल रहा है the angle of coadylateral are in the ratio this the smallest angle of these the smallest of these angles are तो देखे हमें पता है कि जो angles होते हैं वो sum करते हैं कितना 360 पे ठीक है तो यानि की 2x plus 4x plus 6x plus 8x की value हमारे पास कितनी दी गई है 360 यह कितना हो जाएगा 20x is equal to 360 और यह हो गया हमारे पास 180 यानि नहीं यह सही है 180 ठीक है 18 sorry 18 और सबसे smallest कौन सा है ratio 2 तो यानि की 2x हमारा हो जाएगा कितना 36 तो 36 हमारा smallest है which is option number 4 correct next है हमारे पास question number 30 और यह कह रहा है कि A and B together can dig a tank in 12 days A alone can dig it in 24 days then how much of the tank will be dig in a one day ठीक है तो अगर हमें देखें A plus B की हमें कितनी दे रखी efficiency 12 days time of work और A की दे रखी है हमें 24 else हम निकालते हैं 24 हो गया यह हो गया 2 और यह हो गया 1 efficiency जब A की efficiency 1 है तो obviously बात है कि B की efficiency भी 1 हो गई ठीक है अब B कितने दिन में काम खतम करेगा तो 24 unit काम है, efficiency 1 है यानि वो 24 days में ही काम खतम करेगा बट हमें पूछें कि वो एक दिन में कितना काम खतम करेगा तो यह हो जाएगा 1 by 24 तो option number 3 हमारा correct हो गया next है हमारे पास question number 32 and यह बोल रहा है इसको हमें solve करना है तो जब भी हमें यह उपर बार दिया गया होता है न तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं वो हम लिख सकते हैं 5 by 9 तब ही repeat होते चले जागा, यहाँ पर आजागा यह 6 by 9 यह हो जाएगा 7 by 9 और यह हो जाएगा 8 by 9 इसको add कर लीजे, यह कितना हो गया 26 by 9 which is equal to 2 8 by 9 तो option number 3 हमारा correct हो गया next है हमारे पास question number 3 यह कह रहा है हमें कि अगर काम को हम ऐसे code करते हैं लव को ऐसे code करेंगे, राइट तो C क्या है हमारे, ओके तो C और X जो होते हैं, वो opposite होते हैं L और O opposite होते हैं, M और N opposite होते हैं तो L के opposite में कौन होता है? O, O के opposite में L होता है, V के opposite में E होता है और E के opposite में V होता है तो option number 4 हमारा correct हो गया Next है मारे पास question number 34, यह तो GS का है, Indian Space Program was started by Vikram Sarabhai Next है मारे पास question number 35, Fard Painting, an art form of Rajasthan is a religious form of painting India's first supercomputer is called Param 8000 Next है मारे पास question number 37, यह हमें कह रहा है कि in a given figure the rectangle shows the number of students in 10th grade of the school the parallelogram shows the number of girls, तो girls हमारे को कौन से दे रखी है यह girls है triangle shows the number of tennis playing, यह tennis वाली हो गई circle shows the number of boys playing cricket, boys cricket वाले और क्या है parallelogram shows number of girls, triangle shows tennis and circle shows number of boys playing cricket in the school, एक rectangle shows, यह है rectangle shows students in 10th, ठीक है how many students are there in 10th grade and how many of them play both cricket and tennis, ठीक है 3 और 7 तो यह कितना हो गया 10 यह हो गया हमारे पास 10 20 और यह हो जाएगा हमारे पास 3 लास्ट में ओके 3 है और यह आ जाएगा हमारे पास 6 तो 63 है यह दोनों तो हट गए अब हमें बोला है कि who plays both cricket and tennis तो टैनिस का जो question number 38 and यह कह रहा है हमें कि the sum of two numbers is 75 and difference of their square is this much find the difference between the two numbers तो अगर हम देखे हमें a plus b की value दे रखे है कितनी 75 वहीं पर a square minus b square की value दे रखे है हमें 300 तो हमें पूछा किसका है हमें पूछा है a minus b का तो अगर हम देखे है a square minus b square वाला formula लगाते हैं यह हो गया a plus b और यहां हो जाएगा a minus b तो यह कितना हो गया यह तो 300 हमें दिया ही गया है यह हो गया 75 और x की इसकी value हमें पता करनी है तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा four times यानि x हो गया four which is option number four correct next हमारे पास question number 39 the international airport of which of the Indian city is named after BR Ambedkar that is Nagpur find the difference between the face value of 9 and 3 ठीक है तो अगर हम देखें यहां पर face value of 9 क्या है पहले हमें वो निकालना पड़ेगा face value होती क्या है देखें पर जब हमें 9 यहां दे रखा है इसकी face value होगी 90 जो भी number दिया है उसके पीछे 0 लगा दीजिए तो यह 90 हो गया यह 3 है तो यहां पर सारा 3 हो जाएगा तो यह हो जाएगा तो यह हो जाएगा कितना ओके face value यह होगी okay face value तो same ही होती है sorry यह तो place value होगी 90 और यह face value दोनों की same ही होगी just there's 9 and 3 दोनों को minus कर दीजिए आपके पार साल जाएगा 6 तो option number 2 हमारा correct हो जाएगा next time मारे पास question number 41 abbreviation of upu that is universal postal union and 42 की बात कर लेते the product of two co-prime numbers is 119 their lcm would be तो देखें co-prime numbers कौन से होते हैं जिसका common factors नहीं होते हैं they have one के अलावा उसका कोई भी common factor नहीं होता है तो obviously यही उसका lcm बन जाएगा and 119 आपका correct answer हो गया next time के पास question number 43 and यह कह रहा है कि अगर tan 3 theta and tan 6 theta की value 1 है तो tan 30 theta की value कितनी होगी ठीक है तो अगर हम देखें tan 3 theta को हम कैसे लिख सकते हैं cot 90 minus theta right तो अगर हम देखें यह हो गया कितना हमारे पास tan 3 theta और यह हो जाएगा हमारे पास tan इसको उस तरफ ले जाते हैं यह हो जाएगा 1 by tan 6 theta यह क्या हो गया यह हो गया हमारे पास cot theta तो यह हो गया tan 3 theta is equal to cot 6 theta अब इसको हम कैसे लिख सकते हैं 90 minus theta यानि 3 theta is equal to हमारे पास आगया 90 minus 6 theta ठीक है तो अगर हम देखें इसमें theta की value क्या आगी यह उस तरफ चला जागा 9 theta is equal to 90 यानि की theta की value आगी हमारे पास 10 अगर अब हम देखें कि tan 30 theta यानि की tan 30 into 10 is equal to हमें पता करना है तो यह कितना हो जागा यह हो जागा tan 300 which is equal to how much 360 minus 60 और इसकी value हो जागा कितनी minus tan 60 which is equal to minus root 3 तो option number 3 हमारे यह correct हो जाएगा next question है हमारे पास question number 44 and यह कह रहा है which of this is not the member of United Nations Security Council as of October 2020 तो यह मलीशिया था then we have which country will be hosting 2022 FIFA World Cup that is Qatar and अब हाते हैं 46th question पे which of the following option provide below the closest area of the equilateral triangle whose side is 100 meters तो हमें पता है क्या formula होता है यह होता है root 3 by 4 a square तो यह कितना हो जाएगा root 3 by 4 into 10 by 10 into 10 तो यह हो जाएगा 2 और यह हो जाएगा हमारे पास 5 यह हो जाएगा again 5 and इसको जब आप multiply करेंगे तो आपके पास आजाएगा 43.25 तो option number 2 हमारा correct हो जाएगा next है मारे पास question number 47 and यह बोल रहा है कि at what rate per percent of simple interest does the sum of money double itself in 12 years ठीक है तो double करना है यानि कि जो interest होगा वो भी P होगा हमारे पास तो P is equal to P into R into 12 divided by 100 यह गया 6 times यह गया 50 times P और P cancel हो गया इसकी value हो गई 3 यह हो गया हमारे पास 25 R की value हो जाएगा हमारे पास 25 by 3 which is equal to 8 1 by 3 तो option number 2 हमारा correct हो गया next हमारे पास question number 48 and यह बोल रहा है कि a boy bought some toffees at the rate of 15 toffees for 3 rupees and sold them at 3 toffees for rupees 2 what is the gain or loss तो अगर उसने CP of 15 toffees कितनी हो गई उसके पास Rs. 3 तो 45 toffees कि कितनी हो गई यह हो जाएगा हमारे पास 3 by 15 into 45 which is equal to rupees 9 तो उसने क्या किया है SP of 3 toffees कितनी है यह है उसके पास 2 तो 45 toffees कि कितनी हो गई यह होगी 2 by 3 into 45 which is equal to rupees 30 यह यह 9 था यह 30 हो गया तो अप गेन कितना है 30 minus 9 which is equal to 21 का गेन है 9 उसका CP था into 100 कर देते हैं यह हो जाएगा कितना यह हो जाएगा हमारे पास 3 और 7 which is equal to 233 1 by 3 option number 4 हमारा correct हो गया next हमारे पास question number 49 A is twice efficient as B and together they can finish a piece of work in 20 days A alone can finish the work in how many days ठीक है तो अगर उन दोनों की efficiency add करी जाए तो A की तो double थी B की one मान लिए जिये तो efficiency दोनों की 3 हो गए 20 दिन में काम कर लेते हैं यानि कि 60 unit काम हो गया तो A अगर दो की efficiency से काम कर रहा है तो यह 30 दिन में काम खतम कर लेगा which is option number 3 correct next है question number 50 एंड यह कह रहा है कि question mark के जगे क्या आएगा तो अगर हम देखें यह दोनों prime number है यह भी इसका next prime number है मतलब इन दोनों के बीच में तीन-तीन का gap है कौन-कौन सा 3 5 और 7 ठीक है वैसे ही यहाँ पर कितना आएगा यह आजाएगा यहाँ पर 29, 31, and 37 तो 11 के बाद कौन सा prime number आता है यह आता है 13, 17, and 19 यानि कि 19 हमारा correct answer हो जाएगा which is option number 1 correct next is question number 51 festival of game of kerala is board race okay यह है मारे पास next question find the smallest number that is exactly divisible by 7, 14, 28, 35, and 42 basically LCM हमें निकालना है तो 7 को कैसे लिख सकते हैं 7 into 1 14 को हम लिख सकते हैं 7 into 2 into 1 28 को हम लिख सकते हैं 2 into 2 into 7 into 1 35 को लिख सकते हैं 5 into 7 into 1 and 42 को हम लिख सकते हैं 2 into 3 into 7 into 1 तो अब LCM निकालने के लिए हमारे पास हो जाएगा 7 into 2 की बावर 2 into 5 into 3 यह option number 4 हमारा correct हो गया next है हमारा पस question number 55 and यह कह रहा है if a salary of A is 25% more than that of B how much percentage of the salary B is lower than A तो अगर A की 100 है दूसरे बाले की 25 है तो 125 नीचे आ जाएगा यह into 100 ठीक है तो यह गया कितना 4 times यह गया 5 times यह गया 20 times यानि की कितनी कम हो गया 4, 5 ठीक है यह हो गया 20 तो यह हो जाएगी इसकी 80, 80 salary है और यह 100 से कितना कम है तो यह 20% इसका कम है तो option number 1 हमारा जो है वो correct हो गया next है हमारे पस question number 50 okay यह तो हमें नहीं चीए question number 57 है हमारे पास there are three pieces of wooden locks which are 48, 56 and 72 meter long what is the greatest possible length of which they can be completely measure तो basically इस question में क्या करना होता है मैं HCF निकालना होता है तो 48 का क्या लिख सकते है हम यह लिख सकते हैं 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 3 56 को हम लिख सकते हैं 2 into 2 into 2 into 7 वही 72 को हम लिख सकते हैं 2 into 2 into 2 into 3 into 3 ठीक है तो यहां एक 2 हो जाएगा यहां एक 2 हो जाएगा यहां एक 2 हो जाएगा यानि की 8 इसका LCM हो गया which is option number 3 correct next हमारे पास question number 58 and यह कह रहा है कि sin theta अगर इतना है तो हमें इसकी value हमें पता करनी है तो यह हो गया 5 यह हो गया 13 और हमें पता है 5, 12 और 13 का triplet बनता है तो base हो गया हमारे पास 12 इसमें substitute कर देते हैं तो cos यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 12 by 13 minus 5 by 12 divided by 2 into 12 by 5 तो अगर हम देखें यह कितना हो जाएगा 149 minus 65 divided by 156 into 5 by 24 अब यह हो जाएगा कितना 79 divided by 156 into 5 by 24 and इसकी value आपके पास आजानी चाहिए कितनी option number 1 that is 395 divided by 3744 option number 1 correct next है हमारे पास question number 59 seek and tall saal and teak is most important trees of deciduous trees ठीक है question number 60 जो है हमारे पास वो कह रहा है कि if x by 5, y by 6 and z by 11 all of these are equal then इसकी value हमें पता करनी है तो x by 5 is equal to y by 6 is equal to z by 11 की value हमें के दे रखी है यह हो जाएगा कितना x is equal to 5 के y is equal to 6 के z is equal to 11 के इनका total कितना हो जाएगा यह हो जाएगा हमारे पास 22 के ठीक है तो 22 के divided by 11 के क्योंके z की value 11 है यह हो जाएगा कितना 2 option number 2 हमारा correct हो गया next question है हमारे पास question number 61 and यह कहरा है कि the sum of 4 consecutive even number is this much what would be the smallest number तो देखिए हमें पता है even number है तो gap equal रहेगा यानि यह arithmetic की series बन जाएगी तो arithmetic का sum का formula क्या होता है n by 2 2a plus n minus 1 into d right तो इसका sum कितना दे रखा है 484 is equal to n हमें कितना दे रखा है 4 divided by 2 2a हमें पता करना है यह हो जाएगा हमारे पास 4 minus 1 which is equal to 3 और d हो जाएगा हमारे पास कितना 2 difference 2 होते हैं ठीक है तो अब अगर हम देखें यह गया कितना 2 times यह गया हमारे पास 242 यह हो जाएगा हमारे पास 2a plus 6 2a plus 6 ठीक है और यह हो जाएगा is equal to 242 2a is equal to यह हो जाएगा उस तरफ गया तो 236 and a की value यहाँ पर आजाएगी 118 यानि कि option number 4 हमारा correct हो गया next है हमारे पास question number 63 and यह कह रहा है find the value of this one तो अगर हम देखें इसमें क्या कर सकते हैं 3 को common ले लीजिए यह हो जाएगा 1 square plus 2 square plus 3 square and so on up to 3 n square sorry n square 3 तो common चला गया तो इसकी value क्या हो जाएगे अब square का हमें सम कितना निकालते हैं यह निकालते हैं n minus 1 sorry n plus 1 and 2 n plus 1 divided by 6 into 3 हमें यहाँ पे करना ही था यह गया 2 times यानी कि option number 3 हमारा correct हो गया next है मारे पास question number 64 and यह कह रहा है the population of town increases 10% annually if its present population is this much what is the population in 10 years तो दो साल बात कितनी होगी तो अभी है 6400 पहले साल में यह 110 by 100 होगी then second year में भी 110 by 100 होगी तो यह और यह cancel यह और यह भी cancel यहाँ हो जाएगा 121 into 64 and last में जो है हमारे पास वो 4 आना जी है तो यह तीनों हट गया और option number 3 हमारा correct हो गया next है मारे पास question number 66 which is the tallest victory tower in India that is Fateh Burj ठीक है in which year 1937 in the year 1937 the congress session was held for the first time in the village at Fayezpur ठीक है 68 के अगर हम बात कर लेते हैं which does not belong to the series हमें पूछा है तो यह देखिए इस में से हमें 23, 46, 57 and 30 यानि 17 and 38 तो हो रहे हैं ठीक है तो अगर हम देखिए यह कितना है यह प्लस 6 है यहाँ प्लस 7 हो रहा है यहाँ प्लस 8 हो रहा है यहाँ प्लस 9 हो रहा है मतलब प्लस 9 होता यहाँ पर तो हमारे पास कितना आता 47 आता ना 46 नहीं आता तो यह हमारा जो है यह गलत हो गया और option number 2 हमारा सही हो गया ठीक है next है हमारे पास question number 69 during the quit India movement Aruna Asaf Ali hoisted national congress flag in Bombay which is now in Mumbai 70 है हमारे पास Gunjan and Sophia plays Benbinton and football okay Gunjan and Sophia sorry एक मिन ऐसे नहीं लिखेंगे इसको इसको हम ऐसे लिखेंगे Gunjan and Sophia plays Badminton and football यह Sophia है यह Sonu आगया and Ravi आगया जो के cricket and volleyball खेलते हैं Sophia and Monica plays hockey and cricket और यहाँ पर कौन है Monica जो की hockey and cricket भी खेलती है which game is played by maximum number of people तो देखे क्रिकेट यहाँ पर है यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यानि चार लोगों द्वारा cricket खेला जाता है जो की maximum है तो option number 2 हमारा correct हो जाएगा next question number 71 and यह कह रहा है कि two numbers are in the ratio this their product of their LCM is this much तो देखिए हमें पता है कि product of two numbers is equal to LCM into HCF तो यह हो जाएगा 2X into 3X is equal to 9600 which is equal to 6X square is equal to 9600 यह गया कितना हमारे पास यह गया 1600 X की value यहाँ पर आ जाएगे कितनी 40 हमें पूछा है sum of the numbers sum of the numbers कितना हो जाएगा 2X plus 3X is equal to 5X sum of the numbers is हा तो 5X हमें पता करना है that is equal to 40 into 5 which is equal to 200 तो यह हो गया हमारा option number 2 correct next है हमारे पास question number 72 AN is the interface between usual and hardware that is operating system हमें 73rd question करना है that is product of this हमें पता करना है तो यहाँ पर आप LCM ले लीजिए ठीक है यहाँ पर X देखे में पहले बाले का लेक्टे बता रहे हूं बागे सब सेम होगा तो यहाँ आपको पास आजाएगा X plus 1 minus 1 divided by X plus 1 तो यह कैसे हो जाएगा यह हो जाएगा X by X minus 1 ठीक है तो अब आप लिखना शूरू कर दिये यहाँ पर हो जाएगा X minus 1 into X minus 1 by X minus 2 यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास X minus 2 और नहीं प्लस और यहाँ पर भी प्लस था यह भी प्लस है यह भी प्लस है यह हो गया X plus 3 and so on up to last में आजाएगा हमारे पास क्या? X 2X minus 1 by 2X तो यह सारा पार्ट जो है वो cancel होता है चला जाएगा यहाँ हो जाएगा हमारे पास X by 2X X और X cancel यह हो जाएगा 1 by 2 यानि कि option number 2 हमारा correct हो गया next है हमारे पास question number 74 and यह कहरा है the ratio of the radia of two circles is this much what is the area? तो हमें पता है pi r square होता है area का formula तो यह हो जाएगा कि था 1 square by 4 square which is equal to 1 by 16 तो option number 3 हमारा correct हो गया next हमारे पास question number 75 नहीं 76 यह बोल रहा है कि 3X is equal to cos X हमें दे रखा है and 3 by X is equal to cos X then what is the value of this one? तरीक है यह मतलब यह हो जाएगा हमारे पास cos cos square theta minus cos square theta ठीक है? तो इसकी value कितनी होती है? 1 होती है यह हो जाएगा हमारे पास कितना? 9X square minus 9 by X square जिसमें से हम 9 को common ले लेते हैं तो यह हो जाएगा X square by 1 minus X square जो कि 1 के equal था और यह हम से पूछा है तो option number 3 हमारा correct हो गया next है question number 79 यह बोल रहा है कि इसमें से कौन सा given series से belong नहीं करता है? तो अगर हम देखें C plus 3 is F, F plus 3 is 9 and which is I, I plus 3 is L ठीक है यहां तक तो सेम है D plus 3 is G, G plus 3 is J, J plus 3 यहां पर M आना J है था तो यानि कि यह हमारा odd one out हो गया which is option number 3 correct next is हमारे पास question number 81 and यह कह रहा है place value देखिए पहले वाला question जो था वो face value का था place value होती है इसके आगे वाले जो भी बच्ची और नंबर होंगे वो 0 हो जाएंगे तो यह हो जाएगा कितना 70,000 तो option number 1 हमारा correct हो गया next है मारे पास question number 82, नहीं, 84 and यह कह रहा है by selling a vehicle for rupees this much Ram suffers 25% loss what is his loss ठीक है तो अगर हम देखें CP minus 52,500 divided by CP is equal to हमें कितना दे रखें 25% का loss ठीक है तो यह हो जाएगा कितना हमारे पास यह गया 4 times यहां हो जाएगा मारे पास CP is equal 4 CP minus यह हो गया 00, 22 carry, 8, 10, 1 carry और यह हो जाएगा 21 is equal to CP, यह उस तरफ गया, यह धर गया, यह हो गया 3 CP is equal to 21, 4 times 0 यह हो गया कितना 7 and 4 times 0, तो यह आ गया हमारे पास CP, SP हमारे पास इतना दे रखेंगा, इसको minus कर लेते हैं 5 double 0, इसकी value आजएगे 005, यह हो जाएगा 7 और यह हो जाएगा 1, यानि कि option number 4 हमारा correct हो गया next है हमारे पास question number 85 and इसमें हमें बोला है कि odd 1 out बताना है, ठीक है, तो देखिए यहां पर 3 जो है वो okay, यहां 3 है, यहां 4 है, यहां 5 है और यहां पर 6 हो है, ठीक है, तो अंदर वाले कि sides कितनी है, 4, यहां 5 होगे, यहां 6 होगे, तो यहां 4 होगे यहां 7 होनी चाहिए थी न, क्योंकि यह increase कर रहा है, तो D हमारा opposite odd 1 out हो जाएगा, which is option number 4, correct next है हमारे पास question number 86 and इसमें हमें बोलाए कि कितने triangles हैं, तो देखिए 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, चीक है यह हो गया, अब मैं color change कर देती हूँ यह हो जाएगा, 6, 7, 8, और 8 हो गया, अब क्या बज़्चा हमारे पास होनी तो 10 जहीं है एक मिट वापस बनाते हैं, 5 आपने देख लिए हैं, चीक है, यह हो गया 5 अब एक यह है, 6, एक यह है, 7, और एक है हमारे पास 8 यह हमारे पास कौन सा है यह एक है, 9, मैं यह बना देती हूँ देखिए, एक है हमारे पास ऐसे वाला, 5, 6, 7 पांच तो यह हो गया, 6, 7, 8, यहां बनाऊंगे मैं 9 और एक हो गया हमारे पास, लास्ट वाला, विच इस यह वाला, चीक है, तो और टोटल हो गया, यहां पे 10 तो option no.4 हमारा correct हो जाएगा next है 87 and इसमें बोला है कि how many pentagons are there तो pentagons क्या होते हैं, 5 side होनी चीए, तो यह हो गया, हमारे पास पहला एक, दो, तीन, चार, पांच तो यह हो गया, हमारे पास पहला, एक, दो, तीन, चार, और पांच तो option no.1 हमारा correct हो गया next है हमारे पास question no.88 and यह बोल रहा है कि इसमें question mark के जगे क्या आएगा तो अगर हम देखें, यह 6 into 2 करने से 12 होगा, 12 का square 144 5 into 3 करने से हो गया 15, 15 का square 225 तो किसको multiply करने से 256 आ रहा है, 256 होता है हमारा किसका square तो यह होता है 16 का square, तो 4 into 4 करेंगे तो हो जाएगा 16, which is option no.2 correct next हमारे पास question no.89 and यह बोल रहा है कि हमें पता करना है and का code क्या होगा, ठीक है, तो and का पर यहाँ पर, clean इन दोरों में है यहाँ और यहाँ पर common क्या है, तो यह हमारे पास hashtag, तो hashtag तो हट जाएगा तो clean का हो गया hashtag, need यहाँ पर common है, and इन दोरों में common क्या है, add the rate तो add the rate भी हड़ जाएगा और यहाँ पर क्या बच्चा डी बच्चा जो की हमारा हो गया किसका code and का which is option number 4 correct next है हमारे पास question number 90 and यह कह रहा है कि which of the following is different तो अगर हम देखें यहाँ पे 2 1 3 को add करते हैं तो हो जाएगा हमारे पास 2 1 को add करने से 3 बनता है 3 2 को add करने से 5 बनता है 6 और 3 को add करने से 9 बनता है but 4 and 2 को add करने से 7 नहीं 6 बनता है यह हमारा odd one out हो गया option number 3 correct next question number 91 and यह कह रहा है कि इसमें हमें बताना है question mark के जुके पर क्या हैगा तो अगर हम देखें यहाँ पे 2 into 3 करते हैं and इसको multiply करते हैं 4 plus 4 से तो हमारे पास आजाएगा 68 वहीं पर अगर हम देखें 3 into 2 करते हैं और 7 में 1 plus 6 करते हैं तो यह आजाएगा 67 यह first number है यह second number है तो 1 into 5 करने से 5 हो गया और 7 plus 2 करने से 9 यानि कि यह 59 हो गया option number 1 correct next step question number 92 and यह कह रहा है कि कौन सा वेल डाइग्राम इसको satisfy करेगा तो players, humans and students तो humans तो दोनों यहोंगे players भी और students भी तो option number 4 हमारा correct हो जाएगा which is second figure next है हमारे पास question number 93 and यह बोल रहा है कि question mark के जगे क्या आएगा तो अगर हम देखें 1 square करते हैं तो 1, 2 square क्या होगा 4, 3 square 9 and 5 square is 25 तो इसकी sum हो गई 39 वहें बद 2 square is 4 plus 9 plus 16 plus 25 हो गया हमारे पास 54 तो यहां होगा 1 plus 3 plus 9 plus 16 plus 25 which is equal to 51 तो option number 2 हमारा correct हो गया next है question number 94 यह कह रहा है कि temperature is heat तो humidity क्या है heat से temperature बढ़ता है moisture से humidity बढ़ती है तो option number 4 हमारा correct हो गया next is question number 95 यह देखें leaf यहां से उल्टा लिखा गया है तो यहां से इसको उल्टा कर देते हैं तो यह लिखा जाएगा take की तरह तो option number 4 हमारा correct हो गया next है question number 96 and यह बोल रहा है कि all students pass the exam ठीक है some of the students are girls तो यानि कि इसका हम conclusion क्या निकाल सकते कि no girl student has failed the exam option number 1 हमारा correct हो गया next is question number 97 and यह कह रहा है कि bed is coded like this तो D.I.J. कैसे coded किया जाएगा तो B होता है हमारे पास 2, E होता है हमारे पास 5 और यह होता है हमारे पास 4 तो यह देखिए square किया है basically 4, 25 and 16 तो D होता है 4, 4 का square is 16 तो यह तो हट गया 9 होता है यह 9 का square is 81 तो यह भी हट गया, यह भी हट गया option number 3 हमारा correct हो गया next is question number 98 and यह बोल रहा है कि यह हमें पता करना है ठीक है तो अगर हम देखिए इन दोनों को multiply करते हैं 2 and 1 को तो 2 आ गया, 8 into 5 is 40 तो 3 into 0 हमारे पास हो जाएगा 0 which is option number 3 correct next is question number 91 and यह बोल रहा है कि shaded position किसको depict कर रहा है तो यह देखिए यह है कि यह एक female है और teachers है यानि a group of female teachers who neither play badminton, badminton के बाहर है, tennis के भी बाहर है तो option number 1 हमारा correct हो जाएगा next question number 100 and यह बोल रहा है कि इसको हमें change करके answer निकाल रहा है तो यह हो जाएगा 18 into 10 plus 20 divided by 8 minus 6 यह हो जाएगा कितना 200 divided by 8 minus 6 इसकी value आगई 25 and यह हो जाएगा 25 minus 6 which is 19 तो option number 3 correct हो गया तो यह था about all the questions for today's question paper and अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो do let me know in the comment section हम फिर मिलेंगे in the next video तब तक के लिए अपना ख्याल रखिये thank you and जय है